नमस्कार दोस्तों हमारे योट्यूब चैनल में आप लोगा बहुत स्वागत है दोस्तों अगर टॉयलेट बहुत ज्यादा गंदी हो जाए टॉयलेट की जो सीट होती है न वो अगर बहुत ज्यादा गंदी हो जाए काले पीले दाग लग जाए छुट नहीं रहे हैं देख स लगता है जैसे कापी समय से इसको साप नहीं किया है ठीक है तो इस वीडियों के एंतर बने रहने दोस्तों और बहुत इंटरेश्टिंग वीडियों होने वाली है दोस्तों तो देखिए यहाँ पर मैंने यह कच्छ़ acid लिया है देख सकते हैं ये कच्चा acid है जो कि बिशलरी की खाली बोतल में मैंने acid को भरा है कच्चा acid को ठीक है और यहां पर मैंने एक सूती कपड़ा लिया है और यहां अब एक toilet बुर्स को लिया है यह नया बुर्स है अभी इसको फर्ष्ट बार यूज किया जाएगा तो देखे दोस्तों अभी देख सकते हैं बहुत ज्यादा काले दाग लग रहे हैं दोस्तों मेरे पास कमेंट भी आया था कि अगर सीट में काले दाग लग चुके हैं तो उन लिया है ठीक है बुर्स के आसपास इसको सूती कपड़े को लपेट सकते हैं यहां पर मैंने कच्चा एशिट लिया है सबसे पहले दोस्तों क्या करना है डारेक्ट एशिट को इस्तमाल नहीं करना है यहां पर पहले इसको हम थोड़ा गीला कर लें तो देख सकते हैं हमने यहां पर इसको गीला कर लिया है अब दोस्तों देख सकते हैं अब इसको करना है इसको इसको पर कच्चा एशिट को डालना है तो देख सकते हैं दोस्तों मैंने दो-चार डखकन इसको पर डाल लिया है अब दोस्तों करना क्या है देखिए इसको पहले सीट को भी गीला कर ना है सूखे पर ने मानना है चलिए इसको शुरू करते हैं पर ने मानना है चलिए इसको शुरू करते हैं पर ने मानना है चलिए इसको शुरू करते हैं तो देख सकते हैं दोस्तों हमारे जो शीट के जो दाग है वो बिलकुल खतम हो चुके हैं एक बात दोस्तों हमेशा ध्यान रखना ये शीट को कभी भी दोस्तों डानेक्ट इस्तमाल मत करना रोज इस्तमाल मत करना हैं कभी भी बहुत जादा दाग लग रहे हैं छुट नहीं रहे हैं तभी इसको इस्तमाल करना है वो भी पानी मिला करके ये कच्छा अगर हाथ में भी लग जाए तो दोस्तों कोई दिक्कत नहीं होती है तो देख सकते हैं अपना सीट बिल्कुल क्लिए हो चुका है तो देख सकते हैं दोस्तों अपना जो टॉलेट का सीट है बिल्कुल क्लिए है तो इसी तरह से अपनी घर की टॉलेट को क्लिए कर सकते हैं कच्चा इसीट की मदद से तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार